रेवाडी में दिल्ली जैपुर हाईवे पर मंगलवार दोफैर केमिकल से भरे ट्रक और टेक्टर की टककर में पांस साल के बच्चे की मोत हो गई जबकि दो लोग घायल हो गई और बीती रात केमिकल युक्त पानी पीने से 32 गायों की मोत हो गई दरसल जिस केमिकल से भरे ट्रक का एक्सिडेंट हुआ था उसका केमिकल लिकेज होकर सडक किनारे भरे पानी में मिल गया जिसके बाद उसी केमिकल युक्त पानी को पीने से 32 गायों ने तड़त तड़कर द ती और दोनों वान रेलिंग तोड़कर फ्लाइवर के नीचे आगी रहे थे इसमें ट्रेक्टर में सवार एक बच्चे की मोत हो गई थी जबकि एक युवक और एक महिला घायल हो गए थे जिन्हें अस्ताल में भरती कराया गया था वही ट्रक चालक मोके से फरार हो गया था और 32 गायों की मोके पर ही तड़क तड़ब कर मोत हो गई सूचना के बात रात में मोके पे पहुचे परसासन ने गायों के इलाज और सड़क पर कैमिकल पर मिट्टे डिलवाई वही कोई जानवर ना अए लेकिन यह अपोजिट साइड से और अंडर पास के निचे से गायों का जुंदा आ गया तो उसमें से कुछ गायों ने पानी को पी लिया जी सब्सक्राइमिकल पानी ना उसके बाद यह गटना लिए लिए कितनी गाउतिसा इसमें 32 गायों कोई ह पीच में गटों ट्रोल चालक टॉप जो ट्रोला के मालिक हम दोनों को मत रेस्ट कर लिया है अब तो क्या गैस को खतम करने के लिए वहां से उसको जो हम रेस्ट करने के लिए हैं तो मृप करवा रहे हैं तो 25 गाय तो पूरी लंगर आरी ति उसमाइटीν घटिस कई खतम इसे बैक वाति को माइले कर देने स्क जो य로 है लेगा था इंडासगे कामी कर शाट पसस्कुल कन कर दोबहां तोड़ में दोसो गाई थी और बगी वाकीब्दकी है जी कितने भीमार हैं करते हैं जो हमारे गर्मेंट करते हैं वो कर सकते हैं तो हमारे से गरीब लोग काम